एक छोटे से गाउं में बंटी नाम का एक लड़का रहता था। बंटी अपनी उम्र के दूसरे बच्चों की तरह बिल्कुल नहीं था। वह छोटा और पतला था लेकिन उसका दिल बहुत ही अच्छा था। एक दिन गाउं में एक अजगर घुसाया जिसे देख सभी गाउं वले परिशान होकर इधर उधर भागने लगे। लेकिन बंटी नहीं भागा। उसने वहाँ एक बूड़ी औरत को फसा देखा और वो जानता था कि उन्हें बचाने के लिए कुछ करना होगा। बंटी बिना सोचे समझे जब बूड़ी औरत के पास पहुँचा तो उसने देखा कि वो चल नहीं सकती है और मदद के लिए रो रही है। तभी बंटी ने उसे अपने पीट पर लादा और अजगर से दूर भागने लगा। अजगर ने बंटी और बूड़ी औरत को भागते हुए देखा और उनका पीछा करना शुरू कर दिया। बंटी जानता था कि वो अजगर से आगे नहीं निकल सकता। इसलिए उसने उससे लड़ना ही सही समझा। उसने जमीन से एक छड़ी उठाई और अपनी पूरी ताकत से अजगर पर वार किया। अजगर पकड़ा गया था और बंटी बूड़ी औरत के साथ आगी चला गया। अंत मेवे कुछ भी नहीं हुआ और वो सुरक्षित थी। उस दिन से बंटी को उस बहादूर लड़के के रूप में जाना जाने लगा जिसने अजगर को हराया था। वह चोटा और पतला हो सकता था लेकिन उसका दिल एक सोने का था और यही उसे बहादूर बनाता था।